प्रित्वी, आकाश, जल, अगनी, हवा ये सारे पंच भूतों को भगवान ने सारे प्राणियों को एक समान दिया है और सोच एक महाशक्ती भगवान ने सिर्फ इनसान को दिया वही सोच, प्यार, नफरत और कई सारे विचार और इनसानों का स्वार्थ एहंकार पैदा करता है और उसका अंजाम होता है मौत इनसान एक दूसरे का जानी दुश्मन बन जाता है फिर एक दूसरे को काटने के लिए इनसान जानुवर बन जाता है झाल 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 कौन तोड़ा जोर से बोलिये सुनाई नहीं दे रहा है हाँ आप सुनाई दे रहा है चलिए बोलिये क्या मर्डर हुआ है सर झाल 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 सर यहां पर एक जिन्दा है सर सरे चेमे लिए जोर फ्लिया घिड़ा जोर प्लिए आज तक तेरे उपर कोई कंप्लेन कोई केस दर्ग नहीं हूँ और आज तुने इतना बड़ा कांड कर दिया विश्वास नहीं होता इसका मतलब या तो तु बहुत भोला इंसान है या फिर तु बहुत जादा चालाक है इससे पहले कि इस केस के बारे में तुसे बात करो तुझे मेरे बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए हेलो ब्रदर्स और सिस्टर्स आप सब को एडवांस में हैपी दिवाली अक्षरा मेरी बहन है मेरी बहन मतला अब तुम सब की बहन जो यह भूल जाएगा मैं उसे याद दिलाओंगा जैसे इसे याद दिला रहा हूं नाम पर राइट्स है राइट्स नहीं प्यार है और इसके साथ जिम्मेदारी गूर्ण दिदी गूर्ण भाई गूर्ण दिदी गूर्ण दिदी नमस्ते सिस्टर एई दुबॉला सिस्टर बोला तो जान से मार दूंगी हानी तो तुझे मैं मेरे चहरे से क्या बहंजी लगती हूं सौरी सिस्टर खाना खाता है घास हट दिदी दिदी नमस्ते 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 दिदी दिदी नमस्ते दिदी कभी तो कोई ऐसा मिलेगा जो भाई से नहीं जड़ेगा देखना उसके साथ भाग जाओंगी फिर्मत कहना मैंने बोला नहीं सुनो तुम्हारे मुझसे ऐसी बाते बिलकुल अच्छी नहीं लगती कुछ दिन पहले सम्मुंदर किनारे एक घटना होई थी जिसमें एक इनसान की लाश मिली थी पुलिस इस घटना की चान बिन कर रही है यह बिकार के नियुश देखते रहते और मुझ पर पाबंदी लगाते श्याह के आसपास के लोगों से पुलिस पास इलेक्ट्रिसिटी च भगवान जी मेरी एक और कर दीजिए मेरा भाई कहीं बिजी हो जाए और मैं अकेले हैपी हैपी कॉलेज चली जाओं ओके फ्रेमें नहीं हां दो नारियल चड़ाओंगी मेरी एक च्छा पूरी कर दो पीस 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 बाई रजिस्ट्रेशन करने से मना कर रहा है कौन सी जगे शूपुरा में न वहां के लोग है सर अच्छा भो ठीक है बहन को छोड़ करा तो बाई वो थोड़ा अर्जेंट है ठीक है अक्षरा हां मुझे कुछ काम है मैं तुम्हारे साथ नहीं जा रहा हूं समलकर कॉलेज जाना ओके भाया मा तुम्हारी बेटी आज फाइनली स्वतंत्र हो गई आपको पता है मा मैं जो मांग रही हूं वह सब हो रहा है अच्छा तो जरूर आज कुछ होने वाला है देखो वहां क्या मा पी ना इतनी मुश्कल से आज एक चांस मिला था भाई का मन बदल जाए उससे पहले मैं यहां से गायब हो जाती हूं थैंकियो कृष्णा थैंकियो सो मच रोज ऐसे ही मेरी इच्छा पूरी करते ना मैं रोज तो नारियल चड़ाऊंगी ओके ठीक है ना इसलिए मैं तो मैं अकेला नहीं चोड़ता जब छोड़ता कुछ करबड़ जाती है गुना भाई प्रोग्राम कैंसल कर दो ठीक भाई है बाइ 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 या बाइ बाइ पुलल बाइ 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 कॉलेज में बाप आगया इसके लिए साही मर्द यही है पीशी चानु पीशे है आओ जीशाजी आओ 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 जीशाजी आओ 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 तुम लोग मुझे जिया जी क्यों बोल रहे हो आखिरे प्रॉबलम किया तुम्हारी यहां पर हमारी एक बहन है उसके साथ रिष्टा जोड़ना है हेलो जिया जी फाल तू की बखवास बंद करो जीजा जी तो शर्मा गें हाई जीजा जी सारे के सारे पागल हो चुके हैं इतनी ओवर एक्टिंग कर रहे हैं तुम सबका इस्कूड हो गया क्या हम् झाल कि चटका लगा ना मैं तो बता रही थी कि वहां लिखा है सब के प्यारे जी-जा-जी हाई आइम अक्षरा चला है अरे हलो लगता है बहुत आटिट्यूड है तुम्हारे अंदर हां ऐसा क्या खाते हो बताओ तो एक्टम पाफेक्ट हो तु हुआ सुधीर यह सर सुजीत के बारे में मालूम करना है उसके जी-जा को बुलाओ ओके सर एक दिन सुजीत जखम के साथ घर आया सर पूझने पर पता चला कि अक्षरा उससे प्यार करती है एसे फॉलो क्यों कर रही हूँ? सबके जी-जा-जी पर लाइन मार रही हूँ क्या कहा? सबके जी-जा-जी पर लाइन मार रही हूँ चला हट हलो? अभी तुम बस मेरे प्यार को फील करो थोड़े दिन बाद तुम्हें भी मुझसे प्यार हो जाएगा तुम्हें गुम्हें पर लाईन जी-जा-जी जी-जा-जी जी-जा-जी-जा-जी-ज़ डिलिए कि छ यहाई अजारु पाने की हुआ है जए लाओ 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 सु जी अच्छर रा कर दो जाए जीजा जी बहुत जल्दी जा रहे हो थोड़ा समलकर जहाए शब्ट फटता जाए शब्ट कोई बात नहीं अगर वाज आगा ने तो प्रिकल जाएगा तब से ऐसे मुझे गूर क्यों रही हो तो क्यों नजर लग गई क्या जानू नजर उतारती हूं इसकी नजर उसकी नजर कॉलेज में सभी की नजर थू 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 दो मिनट चुप नहीं रह सकती जब देखो बखवास करती रहती हूं लगता है तुम्हारी माने रिष्टा चल जाएगा यह तो दिमाग से पूरी मेंटर है ओप्रीक रिच्टा चुल चुल में सब्सक्राइब रिच्टा जो एक दीदी हो तो अब ऐस्ता जोड गया ना या सेंस यार अक्षरा तुझे पूरा लाइन दे रही है वो डीप में गुश गई है सही है बाई यह तब पती जैसा फिल दे रही है तू बोल दे रजिस्ट्रेशन के लिए तयार हो जाएगी हाँ यार जतना दूर जाता उतनी मेरे पास आ जाती है वो लड़की समझने की कोशिश ही नहीं कर रही है लगता है अब उसे एक दोस्त की तरह मुझे समझाना पड़ेगा बोलना पड़ेगा कि वो मेरी सिर्फ अच्छी दोस्त बन सकती है कॉलेज में हम लोग पढ़ाई करन से लगाता कि नहीं करता है करता है है करता है कि अब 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 कि अब कि कि कमपनी चाहिए क्या छोड़ कि छोड़ देंगे हम जैसा बोलते हैं वैसा करो सच में छोड़ देंगे प्लीज सामने से हर्चा हटो कहाना प्लीज जाने दो तुम यहां पर तुम कैमपस में नहीं दिखे तो मैं क्या बहत है लवर तो यह हीरोगिरी दिखाएगा मैं जगड़ा नहीं जाता हूँ हमें की कॉलेज में पढ़ते हैं यह मेरी दोस्त है तो क्या कर लेगा मुझे छेड़ा तो इसे गुसा है मतलब मुझे पसंतो करता है मैं तिखाई नहीं दिया तो जहां मन करेगा वहां पहुच जाओगी ठीक है आज के बाद हम तोनों फ्रेंड्स है फ्रेंड्स चलो श्रुवात तो हो रही है फिलाल यही सही क्लोस फ्रेंड्स फुल क्लोस फ्रेंड्स थैंक्स ओके अब तो खुशोना सुझीट एक मिनिट हां तुम्हारी वज़ेसे सुझीट मेरे साथ कॉलेज जा रहा है सिस्टर पार्टी कर लो सुझीट पर हाथ उठाएगा बापरे नालायक थैंक्स पोलने गई थी अब चलें अक्षरा एक्चुली मैं तुम्हारे साथ एक कॉफी शेयर करना चाहता हूं थैंक्यों सुझीट अरे बापरे कॉफी बोल रहा है कॉफी मतलब स्ट्रॉंग कॉफी अरे कहीं यह कुछ और तो नहीं समझ बैठी कॉफी शेयरिंग का मतलब कुछ और तो नहीं है एई तुम ऐसा क्या सोच रही हो एक्चुली मैंने परसो यूट्यूब पर एक वीडियो देखा था कॉफी पीने से दूसरी दूसरी दुनिया में चले जाते हैं को एक्शली बहुत वहाट सारी दाब करी होतीना दाब कॉफी चक्रीम कफी कोफी सिंगल शॉट कॉफी कॉफी बहुत सारी टूम्हें कौन से टाब की कॉफी चाहिए बो अभी अभी हम क्लोॉज्स तो मुझे कॉपी है थपड़ पड़ेगा तो अकल ठिकाने आ जाएगी तुम्हारी उफ ये लड़की भी बहुत बिगड़ गई हो तुम ये सब कुछ इस फोन की वज़े से पता नहीं क्या क्या दिखती रहती हो एक बात समझ लो आज से जो बोलूगा वो करना पड़ेगा पहले ये फोन इस्तम समझ कर बोलना पड़ेगा अच्छा सुनो तुम्हें रोज एक घंटा योगा करना पड़ेगा ताकि तुम्हारा मन थोड़ा शांद रहे मैं तो बच्पन से योगा कर रही हूं भाया ने यह आदत डलवाई ओ वेरी गुड ये तो अच्छी बात है इसके साथ-साथ तुम छेची भी लड़की के लिए मा किताब की तरह होती है तुम उनके साथ ताइम स्पेंड करो यह सालों से मा के साथ ही तो टाइम स्पेंड कर रही हो हां यह लड़की तो बहुत ज्यादा तेज है सुझी तुम मुझे डाटे होना तो अच्छा लगता है हाई तुम यहाँ पर कैसे कल तुमने कौफी शेयर करने को कहा था ना इसके आ गई आज कौफी शेयर करें अरे तो क्या घर पर आ जाओगी क्या यहां से पापा देख लेंगे तो प्राब्लम हो जाएगी यह तो डरता भी है मतलब कौफी नहीं पियेंगे क्या अरे मैं आता हूँ ना तुम जाओ ओके क्या बात है जीजा जी सुना है अमारी बेहन घर तक आ गई थी अरे बाहर जा भाई देखने कैसे गूम रही आसा पड़ाई भी ध्यान दे चल जो जाओ यहां से मैं आ जाओंगी मैं आ रही हूं अरे यह रड़की भी ना जाओ यहां से तुम अरे जाओ ना मैं तुमसे बोल रहा हूं जाओ तुम बहार के निया बहुत अचन काम है तुमसे यह जाओ अक्षरा तुम यहां क्या कर रही हो common subject that's why I came कुछ भी डाउट है तो बाहर जाकर करो प्लीज गो आउट ओके मैं तुम्हारी प्रोब्लम क्या है क्या है पहले है अट्य ने पर अच्ट कंषब नी अच्ट में हमार च्ट्राव जबत ऊट्चप अच्ट कर अच्ट कर अच जबते हुआँ है जबते है यह जबते हैं सुजीत मेरे पीछे-पीछे भाग रहा था इसके साक्षी तुम हो तुम्हारे लिए ये बादल और आसमान दोनों साक्षी हैं अम आवस का चान सिर्फ तुम्हें ढूंडता है हवा में भी लकीरे खिच रही है धर्ती और आकाश कभी आपस में मिल नहीं सकते ऐसे चुपचा पस देखते रहोगे क्या इसकी बाद को सच करते होगे क्या तुम जो सोचते वो तुमने बोल लिया अब इस बारिश से बचा कर मुझे लाइट हाउस तक लेकर चलो इस चनम में तो तुम्हारा पीछा नहीं चोड़ने वाली ठीक है ना क्या हुआ आप कुछ बोल क्यों नहीं रहे हार जाने का डर लग रहा है क्या चलो वाओ येए वाओ आर जी साब दो एकर जमीन पूरी मेरे दादा जी की है सुर्य गार्डन सिटी और ये एक एकर जमीन समुद्र किनारे आप से ज़रूरी बात करनी है ठीक है गुना तुम कुछ बोल रहे थे क्या है भाई वह अपनी बेहन किसी के साथ है क्या बाक रहा तुम सच करा भाई उस दिन कॉलेज में जिसने हाठ डाला था आप पर तेरा कॉलर क्यों पकड़ा तुझे समझना चाहिए कोई बात मेरे तक नहीं पोचनी चाहिए दोनों एक दूसरे को भूल जाया ऐसा कुछ कर ठीक है भाई समझ क्या मेरी बात क्यों और समझाओं समझ क्या भाई क्या मेरी आप तेर्ग के भूल बात का भूलों कि अ ह्युट रहुम कि अ अ है कि अ मैं अ है वह कि उन्हें अ है वाई आखिर ये कर के रहा है कर कि रहा है बाफ्ट मिया इ सकते हो थोई चलॉ एक बात समझ लो प्यार करने उसकी पहन आई थी और मुझे उससे प्यार हो गया है अब हम दोनों को परवाला भी अलग नहीं कर सकता पता नहीं उस लड़की ने मेरे अंदर क्या देगा मिलते ही मुझे प्यार प्यार करने लगी जैसे उसके भाई को पता चला तो उसके भाई ने चांद से मारने की धम की दी थी अगर तुम्हें कोई हल्प चाहिए तो मजे बता देना हमारे बीच कोई जगडा नहीं है किसी क वह अक्षरा को आवाइट क्यों कर रहा था उसकी वज़े मैं ही हूं सर मेरी वज़े से सुजीत की फैमिली में डिस्टरबेंस चुरू हो गया था भाया यहीं रोग देजिए सुजीत यह दिखना अभी तक देखा नहीं क्या सोच रहा है तू इसे देख कैसा है अच्छा है ना यह चिटफंड के पैसों से लिया है तुम्हारी बहन के लिए तुम दोनों के लिए लेने गई थी लेकिन यह नेकलेस देखने के बाद मेरा मन बदल गया और वैसे भी शादी के बाद वो अपने घर जली जाएगी तुम्हारी आखे इतनी लाल क्यों है अहां कुछ नहीं मा बाहर से आया हूना आखों में दूल चली गई मैं नेकलेस उसे दिखा कर आती हूँ अरे कहां है वो ए सुझित कहा है तुम्हारी दिदी पूरे घर में दिखाई नहीं दे रहे कहीं चली गई क्या बीना बताया चले गई टाइम की परवा ही नहीं है कितनी लापरवा है ठीक है बार में दिखा दूंगी बात है सीमा डिली हमेशा टाइम पर ही जाती है यह सब देखने के बाद सुझित का प्यार से विश्वा सोटके असार उसे लगा कि प्यार में सिर्फ तकलीफ ही जेड़नी पड़ती है इसलिए वो अक्षरा से दूर भागता रहा सुझित की वजए से मेरे और उसके परिवार की दूरी काम हुई सर ए सुझित जल्दी से मुझे पता है पहले तुम यह क्या कर रहा है क्या है चोटे बच्चों की तरह जगण रहे हो अभी जाना इतना जरूरी है क्या दो दिन और उपकर जा सकती हो ना नहीं मा इनने खाने पीने में तकलीफ होती है ना ठीक है बेटा तुम्हें अपनी पती की परवाह है वो हमारे भी थोड़ा ध्यान रखा करो तुम्हारे पिताजी आ गया है उनके साथ चली जाना जाना दिदी में रेडियो करके आता हूं चल्दी जा जब देखो तब जिद करती है हमारी बात नहीं सुनती तुम भी न मा कमाल करती हो, पापा तो मेरी शकल भी नहीं देखना चाहते, क्या बोल रही हो, मुझे देखके बोलो, और नहीं तो क्या मा, दस दिनों से देख रही हूं, मेरे सामने तो पापा आते भी नहीं है, अब क्या बोलोगी तुम, बाप बेटी के बिच, मैं ही पीस रही हूं नहीं नहीं मैं ही पागल हूं पापा मैं ठीडी को ड्रॉप कर किया था हूं ए सुझीत आहां बच्पन से उसके नाम से कुछ सेविंग किया है और एक फ्लेट लिया है मैंने उसके नाम से यह डॉकुमेंट्स उसको दे देना हालो हाँ मैं ठीक हूं तू बता कैसा है लोग कहते दे कि प्यार अंधा होता है यह बात अब समझ में आई जिससे प्यार करते हैं उसके लिए सब को छोड़कर चले जाना पागल पन होता है मैंने शादी कर ली और यह बात ममी बाबा को बताई भी नहीं थी लेकिन आज मुझे समझ में आ रहा है कि वो मेरे लिए कितने इंपोर्टेंट है मेरी जैसी पर मुझे पुरा नहीं लगा वैसे इतना गुस्सा कियो मुझे ही तो पक्ड़ा ना अरे किसी आजनवी को थोड़ी ना पक्ड़ा तुम तो मुझे तुम्हें क्या का मैं मुझे एक मिठा अब ठीक है टेंशन खतम ऐसा करने से टेंशन खतम हो जाती है पता है यह बताने के लिए अब रायो नहीं नहीं एक सीरिस बात करने थी अच्छा तुम उस तरफ देखो मैं बताती हूं अच्छा ठीक है मैं ही पलड़ती हूं तुम्हारी नजर में मैं एक नक्चड़ी लड़की हूं है ना बहुत शरारती भी हूं बरबर करती रहती हूं सरफिरी मेंटल पागल यहीं सोचते हो ना कोई लड़की किसी लड़के की पीछे भागेगी तो सभी यही समझेंगे लेकिन मैं यह करके बहुत खुशों सुजीत जिस्ट पिकर सफ यू क्यों किस लिए पूछों के तो आई कान टेल यू इस उमर में सभी लड़कियों के मन में एक ही फीलिंग होती है जो वो हर किसी से शेर नहीं करबाती लेकिन उसकी लाइफ में एक स्पेशल बरसन होता है जिसके साथ वह सब शेर करती है मेरे के लिए वो तुम हो सुजीत और अभी के लिए नहीं हमेशा के लिए लाइफ लॉंग अगर ये बात अभी नहीं बताऊंगी तो कहीं मेरी सांसे ही ना रुक जाए लेकिन उसे निभाना मुश्किल बाद में पसीरे छूड़ जाते हैं समझ में आया तुम्हारी एक फैमिली है उस फैमिली का सोसाइटी में एक स्टेटस है तुम्हारा एक भाई भी है उन सब ने पता नहीं तुम्हारे लिए क्या-क्या सोचा होगा प्यार करने से पहले उ अपने परिवार वालों के अबारे में सोचना चाहिए इसलिए आज की बाद मेरे पीछे इस तरफ पागलों की तरह मत आना जाओ गह उना जाओ कि अधिर पर दो कि अधिर अधिर कि अधिर एच तुम्हीं ने कहा था ना कि धर्टि और आकाश का मिलन नहीं होता ये जो बारिश है उनकी मिलन की वज़ासे हो रही है अब जीऊंगी और मरूंगी तो सेफ तुम्हारे साथ विशाखानगर में जो हत्या हुई है पुलिस उसकी तहकिकात बड़े ही जोर शोर से कर रही है यह हत्या जेवी ने क्यों किया है पुलिस डिपार्टमेंट इस बारे में कुछ भी नहीं कह पा रही है आखिर इसकी वज़ा क्या है आए दिन ऐसी घटना है तो होती रहती हैं सर हम लिखते रहते हैं और आपको भी पता है तो इस मामले में पुलिस क्या कहना चाहीगी सर गले में टैग हो और हाथ में माईक हो तो जो दिल में आये वो बोलोगी जो भी पूछना है सीधे पूछो अब और क्या करूं सा आरजी केस के मामले में आपके डिपार्टमेंट ने प्रेस के सामने एक भी एविडेंस नहीं रखा मतलब ये केस अब तक सॉल्व नहीं हुआ है तो फिर ये बताएए उस साइको आरजी को अब तक कोट में पेश क्यों नहीं किया गया आप ऐसा क्यों सोच रही हो कि आरजी साइको है जो अपनी बहन से जान से जादा प्यार करे पर दुश्मनों पर जानवरों की तरह तूट पड़े उसे क्या कहेंगे सर साइको ही बोलेंगे न जिसने अक्षरा का नाम अपने हाथ पर लिख दिया था उसका हाथ उसने जला दिया था सो सो दट साइको हाज नो राइट तो लिव इन दिस सोसाइटी रामायन को एक ही तरीके से देखा जाता है और उसमें भगवान भी है और राक्षस भी एक तरफ इस केस से सम्मंधित गवा हॉस्पिटल में जिन्दगी और मौत से जूज रहा है और दूसरी तरफ कोस्ट मॉटम रिपोर्ट और फॉरेंसिक लैब रिपोर्ट्स नहीं आई है यह सारे रिपोर्ट्स आने के बाद आर जी साइको है या नहीं यह कोट डिसाइट करेगी सेर रिपोर्टर जैसा बोल रही है आर जी ने जो किया वो गलत किया न सेर तो फिर हम इस केस को डिले क्यों कर रहे हैं सेर एक बात बता हां सेर राम ने सुर्फ नखा की नाक काट कर भेजा वो गलत था या सही था लड़की थी सर गलत था ही पर राम ने ऐसा क्यों किया या जाने बिना रावन सीता को उठा कर ले गया वो गलत था या सही था गलत था सर फिर रावन के कबजे में जो सीता थी उस पर रावन की परचाई भी नहीं पड़ी फिर भी राम ने रावन को मारा ये सही था या गलत था सही नहीं था सर सुर्फ नखा ने रावन को सही बात नहीं बताई सिर्फ ये कहकर कि राम ने मेरी नाक काट दी उसने रावन को भड़काया ये सही है या गलत गलत है सर, ये तो बहुत बढ़ा अद्याय है, लोग कितनी किताबे पढ़ते हैं लेकिन छोटी सी बात को नहीं समझते हैं सर अच्छाई और बुराई हर इंसान के अंदर होती है, हालात की वज़े से इंसान जो निर्ने लेता है, उसी के आधार पर इंसान सही या गलत होता है लड़की जब 16 वरस की हो जाए, उससे 3 साल के अंदर जवान लड़की को ये सोचकर घरवाले उसके लिए लड़का डूना अपने करताबे समझते हैं अगर माबाप लड़की के शादी के बारे में लापरवाई करें, तो उसके दोशी लड़की से ज़्यादा उसके माबाप होते हैं, एक परिवार में ऐसा ही हुआ, अगर एक बार जवान लड़की घर की डेलिस पार कर दे, तो सब कुछ परवाद हो जाता है इसलिए लड़की के जवान होते ही उसके लिए अच्छा रिष्टा दे कर उसके शादी कर देनी चाहिए, ऐसा हर माबाप को करना चाहिए, यही, इसका एक उपाय है अपने वेद और काल को छोड़कर, इंसान बहुत दूर निकल गया है तुम बहुत पीछे जाके सोच रहे हो बेटा लड़की जब सोला वरस की हो जाए, उससे तीन साल के अंदर जवान लड़की को यह सोचकर घरवाले उसके लड़का डूना अपने करता पे समझते है माबापको समय रहते हैं लड़की के शादी कर देनी चाहिए वेद और काल, उम्र, यह सब कुछ धर्म के डोर से बढ़ाएवा जब उम्र हो जाती है, तो सभी चार बाते करते हैं लेकिन सिम्मेदारी हमारी है, आजादी बहुत देदी, अब रिष्टा देखते हैं मैं करता हूँ कुछ मैं करता है अब जीऊंगी और मरूंगी तो सिर्फ तुम्हारे साथ अरे बाप रहे हैं कहां है सुजीत को दे दो सुजीत को दे दे पूचरा है सुजीत को प्रपोस किया था, मैंने कुछ ज्यादा ही कर दिया सच में डायरेक्ट लिप लॉग सुजीत कल अक्षरा ने तुम्हें प्रपोस किया था और डायरेक्ट लिप लॉग अक्षरा पर अक्षरा पर बाफ लॉग सुरी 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 पोलने के लिए तो चिट भेजा था कहां पर क्या बोलना चाही समझ में नहीं आता तुम्हें पागल हो गईयो क्या अरे ऐसे ही मजाख किया। मज़ाक हमेशा मजबही सूचता है तुम्हें शे हमारे चाहे कितने बھی जन्म हो जाए हमारा प्यार एक नहीं हो सकता क्रका क्रका हुश्य कर भोलो भोलो मुछे मना कर रहो तो tut यह सब क्या कर रहें देखो तुम्हारी वज़े से मेरी चूड़िया तूड़ गई है अब तुम्ही खरीद कर दोगे वरना मैं घर नहीं जाओंगी ठीक है चूड़िया खरीद दूँगा पर दुबारा पीछा मत करना मेरा वरना दान तोड़ दूगा चलो बढ़ाओ सपने दिखना बंद करो और दोबारा ऐसा मत करना ठीक है ओके पाई मैं आटो में बैठों तब तक तुम यहीं पर रहना ओके अरे जाओ बाई अठीक है बाई जाओ बाईया यहाँ पर कैसे कि इति करें है युद्ध करने अपर दोड़ा राक्षा चाहीं कि गवे जे पर रहुआ अपर भुम हो बढ़ाँ कर दोड़ा नद भाईया आख राक्षा भाईया हुआए अभी है आपके इंदर कर राक्षा से पावश्यार्याग परसना बढ़ता जा रहा है अग्षरा ऐसा कियों बोला पता नहीं आप पास होते हैं तो मुझे बहुत डर लगता है इसमार्ट रिपोट आ गई है से सुनो मुझे सुजित के बारे में और जान कारी चाहिए उसके सारे दोस्तों को बुलाओ वो की सार सुनो मुझे सारे दोस्तों को पास है तुम सब को पता है, अच्छी तरह पता है कि वहाँ क्या हुआ था वहाँ जो कुछ भी वहाँ वह अचानक नहीं हुआ, पक्का प्लान करके हुआ, तुम्हारे दोस्त और उस लड़की से संबंदित हर जानकारी मुझे चाहिए, हमें मारिये मत सर, we are just friends, इससे ज़्यादा हमें कुछ भी पता नहीं है, तुम्हें नहीं पता, सच में नहीं पत मैं कुछ बताना चाहता हूं सर, शैद आपके काम आ जाए, हम बोलो, सुजीत अक्षरा को पसंद नहीं करता था, लेकिन अक्षरा सुजीत के पीसे पड़ी रहती थी, और इसी घलत फैमी में, आरजी ने सुजीत पर अटेक करवाया, चल्च, छल्च, अब और, लेज़ो, पिन्खे, कर दो, डाल ताल, चल्पिला, पिला दे पिला दे डाल मों में चल भाई चल अपना काम तो हो गया सही कहा चल पी ले बढ़िया से अरे आर जी का आजमी आया चल देखते हैं क्या बात है आजा चल चल की देखते हैं कि अब हो गया बोलपिला के नाव में छोड़ दिया अभी तक मचलियों का आर बन गया होगा अरे यह नाव तो वापस आगई कि अभी तो नाव उदर छोड़के आये थे फिर यह अपने आव वापस करसी आ गई तो यह नाव में कोई नहीं हैं यह क्या यह उधर जाकर देख और तुई इधर से आज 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 अगर वह नहीं मरेगा तो हम सब मर जाएंगे भूट उसे इया कि अखे से लुड़ को अटोरा कि अखे भी कि अखेंश कि अखेंश कि अखेंश इफ एप अखेंश सुनके अय कि अखेंश अ खेंश इजगा माफ भू ख ख नच्छों नट ख बडत व ते मजए ख ख अ ख रहर जगुंदत भॅ दख ख फजें यंख ख रहर एदयर अच친 को लू़र का ख श ख ख थे ख त ख ख अर खुक हुआToday गमस्ग है एः! आपाउगगगझ दो जब है दो घए! करें अ कि उस वक्त सुझीत को मैंने ही बचाया और मैंने ही होस्पिटल में अलुकर आया सु कि सुझीत के बारे में सोचकर अखश्रा टेंशन मर आ गई थी वो होस्पिटल में मैंने ही उसे बताया अक्षिरा किसे डूड़ रही हूं तो सुजीद को क्या वह एक हफ्ते से होस्पिटल में है क्या तुम उसे ना डूड़ो तो ही उसके लिए अच्छा होगा कम से कम जिंदा तो रहेगा सुजीद होस्पिटल में ये सुनकर अक्षिरा को बहुत दुख हुआ सर ये सब कुछ उसके भाई ने करवाया है ये वो समझ गई थी क्या बात है लक्ष्मी चिप्स खा रही हो हाँ अंटी ऐसे कुछ भी मत खाया करो हाँ हाँ ड्राइफ फ्रूट को रात में भीगो कर सुबह उसे खाया करो बच्चा सुन्दर होगा ए लक्ष्मी तुम सस्रॉल क्यों नहीं जा रही हो यहां पर आई हुए बहुत दिन हो गए लड़की का पहला बच्चा मायके में होना चाहिए ये कहीं भी रहे तुमें क्या अरे मा पहले बच्चे के समय आप कहां पर थी और कहां रहती मैं अपने मा के घर पे थी चाहे कोई भी औरत हो उसका पहला बच्चा मायके में ही होना चाहिए चाहे कोई भी लड़की हो उसका पहला बच्चा मायके में ही होना चाहिए क्या ये बात हमारी दीनी पर लागू नहीं ह सब कुछ छोड़ कर गई है ने पापा एई क्या है जो मन में आया बोले जा रहा है तु दीदी ने कौन सा गुना कर दिया मा पजिस से प्यार किया उससे शादी की इस बासादोह खुश होना चाहिए और अगर वो दुखी है तो हमें भी उसके दुख में साथ होना चाहिए मा मैं सिर्फ सच बोल रहा हूँ मा एए वो खुश है इस बात का दुख नहीं है हमें उसके खुशी के लिए हमने क्या खोया है तुम्हें पता है क्या उसको जनम देने के लिए तेरी मा मौत तक से लड़ गई थी मा सारे बच्चा घोंगया है बहुत क्रिटिकल कंडिशन है ओपरेशन करना होगा मुझे चाहे कुछ भी हो जाए मैं अपने बच्चे को जनम दूँगी उसके जनम लेते ही है खुशी के मारे एक दम से पागल हो गई थी 20 सालों तक इसी घर में पनी बढ़ी वो हर जगह उसी की यादे चुपी हुई है सारे रिष्टे नाते तोड़ कर चली गई उसे जरा भी तकलीफ नहीं हुई यहां तक कि अपने मा की गर्ब का ऐसान तक नहीं माना उसने आस पास के लोग रिष्टेदार हमारी परवरिश पर आज भी उंगली उठा रहे है हम किस दर्द से गुजर रहे हैं हमें ही पता है सब कुछ भूल जाएंगे लेकिन इस बात का दुख हमेशा रहेगा कि हम उसका कन्यादाद नहीं कर पाए जब तक जिन्दा रहेंगे दर्द बना रहेगा कैसे भूलेंगे हम चितना दर्द आपको है पापा उससे कहीं ज़्यादा दर्द हमारी दीडि को है आप उससे प्यार से बात करेंगे इस बात का वो इंतिजार कर रही है सजा देने वाले से बड़ा माफ करने वाला हुदा ही आपने ही सिखाया था और मुझे यकीन है कि आप बड़े दिलवाले हैं पापा बेटा ये रिष्टा बहुत अच्छा है हमारी किसमत खुलने का समय आ गया ठीक है पापा नमस्ते जी नमस्ते नमस्ते बैठे लीजी लड़के का अमेरिका में MS हो गया है कुछ दिनों पहले जॉब भी मिल गई लड़के की परवरिश बहुत शिद्धत से की है आपकी बेहन को हमारे कोई तकलिफ नहीं होगी लड़की बहुत अच्छी है ना अहां पापा अरे देख वो ही है मा उसे तयार करके लिया ठीक लड़की का तयार क्या हो ना हमने उसे देख लिया है आगे के बाद हम लोग कर लेंगे ठीक है ना बेटा ठीक है मा सब रस्मों रिवास से हो तो सबको इस बात में खुशी होती है मैं ये शादी नहीं करूंगी चुपकर क्या बोले जा रहे है तो पापा लड़की को तो ये रिष्टा पसंद ही नहीं है एक बात पुछू है जी सर आपने अपने बेटे को ये क्यों नहीं सिखाया कि शादी का फैस्ता बड़े करते हैं मेरे बेटे को ये सब अच्छी तर है पता है लेकिन किसी और को आप फिकर मत कीजिए शादी के तैयारी कीजिए सुजीत का नाम मेरे दिल पर लिखा है सुजीत को आप मुझसे दूर नहीं कर सकते अब वो मेरे साथ हमेशा रहेगा अब क्या करेंगे आप बेटा ये आपका पारिवारिक मामला है आपस में बात कर लें माफ करना बेटा गर का बेटा अगर नहीं माने तो कुछ नहीं जाता लेकिन अगर लड़की नहीं माने तो हर किसी से ताने सुनने पड़ते हैं सिर्फ रिष्टे की बात होती तो कोई बात नहीं थी लेकिन अब बात दिल पर नाम लिखने तक आ गई है अब इसके आगे हम क्या क्या सकते हैं आप भी देखिए कि गाव में यह बात पहले ना बस कि अब आप संसकारों की बाते मत कीजिए हम निकलते हैं कि पाया कि है कि वश्पन में मुझे जो भी पसंद होता था सबसे पहले आपको पता छलते तो पिर मेरे प्यार के बारे में कैसे नहीं पता चला हां आप चाहे कितने भी लड़के ले आए मैं शादी तो उसी से करूँगी मैं जीऊंगी और मरूंगी तो सुजीत के साथ अगर आपने अपनी जित नहीं छोड़ी तो अभी मर जाओंगी जाकर मर जाओ मेरी बेहन किसी के साथ भाग जाए इससे बेतर है कि वो जाकर कहीं मर जाए मैं परदाश्ट कर लूँगा अक्षरा अक्षरा ने जहर पी लिया यह बात हम लोगों ने उसे पता ही थी अरे सुजित यहां क्या कर रहा है अरे तुमसी बोल रहा हूं अक्षरा ने जहर पी लिये है हास्पिटल में है उसकी जान खतर में है मुझे मालूम था कि यह सब होगा प्यार को निभाना असान नहीं है इसका कोई future नहीं है अक्षरा से बात करेंगे तब ही यह problem solve होगी सुजित ने अपनी दीदी की गुद बढ़ाई के लिए अपने माबाप को मना लिया था सर गुद बढ़ाई के बाद सुजित ने अक्षरा से मिलने का फैंसला किया था सुजित रहे नुद बढ़ाई के लिए नुद बढ़ाई बेटी क्या हूँ अब बेटी तुम्हें दर्द शूरू हो गया क्या मा जल्दी आये इससे दर्द हो रहा है मैं समालती हूँ आप जल्दी से होस्पिटल में फोन कीजिए मा वाँ मा कि उसके बाद सुजीत अक्षरा से मिलने गया आगे क्या हुआ वो मुझे पता नहीं सार हलो बुद मॉनिंग सर क्या हुआ इस केस में बहुत सारे कॉंप्लिकेशन से सर आई निट सम मोर टाइम कॉंप्लिकेशन से आपको क्या लेन देना है गवाव अगेरा सब कुछ बराबर है ना जल से जल इस केस को क्लोज करो समझ में रहा है ना ओडर ओडर गवान अई होने की वज़ा से केस को अगले शुकरवार तक स्थागित किया जाता है तब तक मुल्जिम आर जी को रिमांड में भेजने के लिए पोलिस डिपार्टमेंट को ये आदेश जारी किया जाता है करना जाता है तो नहीं इस सब्सक्राइबाब तो नहीं तो यह इंतर नहीं नहीं तो यह इंतर नहीं रहेगा गए व कि अी ऊच्त करता рок руки जास टाट जाँ बाचँ झाफ करता हम अच्त करता हूट्त सिस्टर इधर आईए जैन सर आर जी क्या आदने को होश आ गया है सर होश में आ गया है गाड़ी स्टाट करो गुनाह अर्जी साब आपकी बेल मंजूर हो गई है मबारक हो अहाँ इस दिन वहाँ पर जो भी हुआ उसके बारे में लोग अलग अलग बाते कर रहें लेकिन मुझे लगता है कि वहाँ क्या हुआ था सिर्फ तुम जानते हो और वहां क्या हुआ था यही जानने के लिए मैंने तुम्हें बचाया है आखिर उस दिन क्या हुआ था उस दिन क्या हुआ भाय अचानता थे मतया से मिलना होगा बाई आप दोनों में 36 का अकड़ा है और अकेले उससे मिलने जाना ठीक नहीं होगा उसकी वज़ा से हमारे खांदान पर दाग नहीं लगे और उसकी शादी मैं ही कराऊंगा बच्पन से कितने सपने देखे हैं कि मैं उसे अपने हाथों से विदा करूंगा वो तो मैं करूंगा ही मतया तुम से कभी मिलूंगा मैंने सोचा भी नहीं था मेरी एक बहन है और मेरी बहन मेरी जान है उसकी खुशी के लिए मैं कुछ भी करने के लिए एक बार भी नहीं सोचता और मेरी बहन ने भी मेरी खीची लक्षमन रेखा को कभी भी पार नहीं किया अब वो एक लड़के से प्यार करती है और अब मेरे खिलाफ ही बोलती है वो उसके लिए पागल होती जा रही है उसको तुम डराओ मारो मैं नहीं जानता मुझे मेरी बेहन चाहिए बस मुझे उसके जिन्दगे चाहिए बस जो बोलोगे दूँगा जो बागोगे दूँगा बस मेरी इतनी बदद कर दो मैं तेरा दुख समझ गया आर जी मेरा दंदा है समुद्र की मचलियों को पकड़ना और इंसानों का कतल करना मैं पैसों के लिए किसी को भी मार सकता हूँ तो जिन्ता मत कर यह बात ने सुजीद को बता कर उसे बजाने की सोच रहा था मैंने उसको फॉलो भी किया था और उसी समय अक्षरा सुजीद से मिलने के लिए बहाँ आई सुजीद सुजीद यह सब मेरी वज़े से हुआ है मैंने कभी नहीं सोचा था कि भाईया ऐसा कुछ कर बैठेंगे इतने वाइलेंट हो जाएंगे बचपन से लेकर आज तक उन्होंने मुझे हमेशा बैस्ट दिया है फिर चाहे मुझे बालों के लिए हैर पिंट चाहिए हो या पैरों के लिए नेल पॉलिशी क्यों ना चाहिए हो सब कुछ उन्होंने मुझे ला कर दिया मेरी पसंद या फिर मेरी ना पसंद बिना कही ही वो हमेशा समझ चाहते थे लेकिन मेरे मन में तुम हो ये जानने के बाद भी पता नहीं क्यों वो मुझे तुम से दूर करना चाहते हैं इसलिए मैं भाया को बस बताना चाहती थी कि मैं तुम्हारे बिना नहीं जी सकती इसके बाद क्या होगा पता नहीं लेकिन मैंने फैस्ता ले लिया है, इसलिए तुम्हारे पास आ गई हूँ अक्षरा, तुम अपने नाम की तरह बहुत ज़्यादा खुबसूरत हो, जब तुम्हें पहली बार मैंने देखा, मैं तुम्हारे प्यार में पड़ गया था, लेकिन प्यार को निभाना आसान नहीं है, उसका फ्यूचर नहीं है, इस सूरज के अंदर ना बहुत आग होती है उसके करीब जाकर ही पता चलता है, प्यार भी वैसा ही होता है यह समाज प्यार को एकसेप्ट ना करें, इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं, फिर जाहे तुम्हारी फैमिली हो या मेरी फैमिली हो अगर फैमिली प्यार को एकसेप्ट नहीं करती है तो वो प्यार की दुश्मन बन जाती है और फिर प्यार करने वालों के पास सिर्फ एक ही रास्ता बजता है या तो भाग जाओ या तो जान दे दो और यही प्यार की असलियत है मैंने कभी तुम्हें बताया नहीं मेरी भी एक बड़ी दीदी है जो किसी लड़के से बेबना प्यार करती थी पर हमारी फैमिली ने उसे सपोर्ट नहीं किया अगर मैंने उसे सपोर्ट किया होता तो वो आज हमारे साथ होती हमारा परिवार भी एक हैपी परिवार होता इस अब जनने के बाद मैं आखिर वो गल्ती कैसे दोहरा हूँ तुम ही पताओ ना तुम्हें ये बात पता है हमारे माबाप को खुशी कब मिलती है जब हमारे माबाप हमारी शादी करवा कर हमें आशिरवाद देते हैं तब मिलती है प्यार करने से रिष्टे बनने चाहिए ना कि रिष्टे मिटने चाहिए एक पिता बड़े प्यार से अपनी बच्ची की सारी जिम्मेदारियों को पूरी करता है और फिर वो उसी बच्ची से दूर होका कैसे खुश रहेगा ये तो हो ही नहीं सकता तुम्हारा परिवार भी तुम्हें अच्छी जिन्दगी देना चाहता है तुम्हारी आखों में खुश ही देखना चाहता है लोग भाई को तो भगवान मानते हैं भाई को दुश्मन मत मानो जो इंसान तुम्हें मार देना चाहता है उसे ही तुम भगवान कह रहे हो लेकिन असल में वो भगवान नहीं है तुम हो मैंने तुमसे प्यार किया है तुमसे शादी करनी है तुम्हारे साथ चीना है बच्चे पैदा करने शायद मेरे और तुम्हारे प्यार में स्वार्थ है तुम जो कह रहे हो शायद वो सही हो लेकिन प्यार का मतलब तो साथ रहना होता है ना शायद मुझे तुमसे प्यार नहीं करना चाहिए पुजा करनी चाहिए प्यार का मतलब यह नहीं है कि हार लड़की अपने बसंद के लड़के से शादी कर पाए मैं चलती हूँ जा रही हूँ मेरा भाई जिससे कहेगा मैं उससे शादी कर लूँगी सुजीत बाई अक्षरा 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 और फिर अक्षरा से विंती की सुजीत ने तुम्हारे भाई ने जो कहा है वो करो कैसे भी जगड़े खत्म हो जाए इसलिए मैंने सब कुछ फोन से शूट किया और आर्जी को भेजा सुजीत को उसने वलत समझा ये उसकी समझ में आ गया और इतने में ही करेंभी तू यहां पर क्यों आया तू जल्दी से यहां से भागचा आरजी ने अपने आपनी को बेजा तुझे मारने के लिए तू जल्दी जल्दी यहां से यहां ऑनी के लिए आहाँ जोड़ा है शोजी जोजी है शोजी जोड़ा पूलाँ हुआ और पूछे को अठाकर मोलोग ले जा रहे है पर झाले मं पर symmetry और चृटल सुझे काटके बाग रही है गाड़ी जो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो एकशYou कर दो म कर दो सउचीत दो मेरी बात्स हो खरा को छोर दो से cिरा सावड मैं मैं जो सव्क्षीत सुचीत одна, अचिर Hahn! अचिर! अचिर Hahn! तजि झान! चारब, चारबचे! चार अ, झार्बूची fps! ठीजिजी E ये येज़ जे भी बस्टता, ये ये रग copper येज़ जे येज़ ये येज़ी झाह हुआ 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 था हुआ है बड़ बॉवैं वर रॉवैं उली थे उली पान? हई उली जली पान? हाँ! इञां और बॉवैं उली फटार है कर दो अाक अजिए अully आक्षे आप आई आप आप आपक्षे नह आप आप अक्षिर्ण अक्षिर्ण समुद्र के किनारे ले गया है है हुआ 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 अब तो बहुत खुश होगे ना तुम्हारे बदले की याग ने तुम्हारी बेहन को खत्म कर दिया क्या हासिल हुआ तुम्हें मुझे मारना था तुम्हें मार लेते इस सब से क्या मिला तुम्हें मैंने पहले ही कहा था तुमसे चाहे तुम कनविंस हो या ना हो मैं कनविंस हूँ या ना हूँ तुम चाहकर भी अक्ष्रा को मुझसे अलग नहीं कर पाओगे नहीं नहीं प्रुम्हें मारी क्लोस फ्रेट्स फुली क्लोस थैंक्स, ओके इस पूरे कॉलिज में सिफ तुम ही एक जीजाची हो और इस पूरे कॉलिज में सिफ मैं ही एक दीदी हूं तो निष्टा हो गया ना अब जीओंगी और मरूंगी सब तुम्हारे साथ अब जीए कर दो कर दो उसी दिन मुतया को मार देता लेकिन आरजी ने अपने उपर केस क्यों लिया वो मुतया का इरिया था दिवाली के आने में कुछी महीने मचे थे आरजी जाकर मुतया से मिला तब ही ये सारा प्लान बदल गया इसलिए आरजी यहाँ जेल में रहा भाई को सजा हो गई ये सोचकर मुतया आराम से बाहर घूम रहा था आरजी मौके की तलाश में था वो सच में उसे नहीं छोड़ेगा आराम से तलाश में था हлаг आगु ह।खव थह ईजुए हुख एगु हुख भुए हुख रगु खई कर रिक है वह वाफ नुमुम नँ औरे हुख लिर ह不ड़र चर झाल में एखुण विर से लाग हुख कर दो अ अब खूश ओ ना जब पैदा किया तो नाम इज़त सब कुछ था मेरे पास क्यों छिनलिया मुझसे सब हूज हूज पैदा होते ही मुझे क्यों नहीं मार दिया नहीं में अपनी को जिंदल के अक्षिर को इसे कुंसी कॉछ को दिये वह कौंसी दिया कॉंसी कॉंसी कॉंसी"; कर दो कर दो कहते हैं इनसान जानवर बन रहा है पर सचाई ये है कि जानवर को धोखा, द्वेश, एहंकार, स्वार्थ जैसी चीजों के बारे में पता ही नहीं कोई भी जानवर अगर शिकार करता है तो सिर्फ अपने पेट के लिए और जब पेट भर जाता है तो वो चला जाता है शिकार को वो अपने साथ लेकर नहीं जाता है लेकिन जब इनसान के अंदर जानवर पैदा होता है तो वो सोचता है उसे ये चाहिए, वो चाहिए इसी मूर्खता के साथ बिना सोचे वो फैसला लेता है और फिर ना जाने कितनी जिंदिया बरबाद हो जाती है अगर इसे रोकना है तो इनसान को इनसान की तरह सोचना होगा और उसे सही निर्ने लेना होगा